स्वागत है आप सबका हमारे YouTube channel freedom affective study में। आज हम लोग पढ़ेंगे कक्षा 6 गणित अभ्यास 12 जी वाणिज्य गणित भाग 1, ठीक है ना। इसका पहला भाग पढ़ेंगे। इसके पहले भाग में पहला सवाल दिया हुआ है कि कितना होगा 150 का 12%। 150 ये रुपया दिया हुआ है, इसका कितना परसेंटेज होगा 12%, ठीक है ना। तो यहाँ पे सबसे पहले हम लोग क्या कर लेते हैं कि यहाँ पे हो जाएगा हमारा 150, ठीक ना, 150 का का मतलब गुणा, और यहाँ पे लिख देंगे 12, परसेंटेज हटाएंगे, बट्टे में कितना हो जाएगा हमारा 100, ठीक है ना, बट्टे में कितना हो जाएगा 100। ये जीरो है तो एक जीरो से ये जीरो कट जाएगा। अब ये 10 हो गया, ऊपर में 12 हो गया, 2 से कटाएंगे तो 2 पचे 10, 5 बार में कटेगा, 2 से कटाएंगे तो ये 6 बार में कट जाएगा, 6 बार में कट जाएगा। अब क्या कर सकते हैं कि ये 5 से ये कट जाएगा, तो 5 से कितनी बार में कट जाएगा, 5 तीन 15, 3 बार में लगभग ये कट जाएगा। 3 से ये 6 में गुणा करेंगे तो 3 6 कितना हो जाएगा 18, और यही इसका क्या हो जाएगा हमारा आंसर हो जाएगा। मतलब जो 18 रुपये होगा, 150 का 12% कितना हो जाएगा हमारा 18 रुपया, और ये इसका आंसर होगा। रुपया में आप लिखना चाहें तो रुपया में लिख देंगे 18 रुपये, ठीक है। अब देखिए दूसरा यहाँ पे दिया हुआ सवाल कि 60 किग्रा का 40%, तो यहाँ पे हो जाएगा कितना हमारा 60 किग्रा, ठीक ना, का का मतलब गुणा, 40% का मतलब 40 लिखेंगे, परसेंटेज जो ही हटाएंगे बटे में कितना हो जाएगा 100, और एक जीरो दो जीरो एक जीरो और एक जीरो, सॉरी एक जीरो से एक जीरो, ये एक जीरो से एक जीरो कट गया। 4 में 6 का गुणा करेंगे तो 6 में 4 का गुणा करेंगे कितना हो जाएगा हमारा 24, और ये कितना हो जाएगा हमारा किग्रा, 24 किग्रा, और यही इसका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। बात समझिएगा, 60 किलो का 40% है 24 किलो होगा। बात समझ में आ गया। अब देखिए अगला सवाल हो जाएगा हमारा 2.5 मीटर का 15%, 2.5 मीटर का, अब 2.5 मीटर पॉइंट में है तो इसको मीटर को सेंटीमीटर में बदल दीजिए, मीटर को किस में बदल दीजिए, सेंटीमीटर में बदल दीजिए। अगर मीटर का आंसर मीटर में ही दिया तो मीटर में ही निकाल लीजिए, कोई दिक्कत नहीं होगा। देखिए कैसे, यहाँ पर 2.5 दिया हुआ है, यहाँ पे क्या कर लीजिए कि 2.5 मीटर का यहाँ पे दिया 15%, तो 15% का दिया हुआ तो गुणा हो गया। अब 15% है, परसेंटेज हटा तो नीचे में क्या हो जाएगा हमारा 100। अब देखिए ये पॉइंट हटाएंगे तो ये नीचे में जीरो बढ़ जाएगा, एक जीरो नीचे में बढ़ जाएगा। चाहे तो बढ़ा सकते हैं, नहीं चाहे तो नहीं भी बढ़ा सकते हैं। तो हम लोग क्या करते हैं ना, अपनी सुविधा के लिए बढ़ा लेते हैं, फिर बाद में लगा भी लेंगे, या फिर नहीं भी बढ़ाते हैं, जो भी आपको सुविधा लगे। मैं दोनों तरीके से बताता हूँ, आप समझ लीजिएगा। पहले हम परसेंट ये पॉइंट हटाते हैं, एक पॉइंट ये वाला अगर हटता है तो एक अंक इधर खिसकेगा, इसका मतलब एक जीरो लग जाएगा। जब एक जीरो लगेगा तो ये हट जाएगा, कट गया, ठीक है ना। जब ये कट गया, बात समझिएगा, अब इसको दूसरे तरीके से काट देते हैं, ये कट गया, ठीक है। तो जब कट गया तो यहाँ हो गया 25। अब ये 25 से कटाएंगे तो कितनी बार में कट जाएगा, 25 चौके 100, यहाँ पे हो जाएगा हमारा 4 बार में कट जाएगा। अब 25 से कम 25 एक हो गया, ठीक है ना। अब ये 15 से कटाएंगे, अगर इसको 15 से कटाते हैं, 5 से कटाते हैं तो 5 तीन कितना हो जाएगा 15, और इसको अगर 5 से कटाएंगे तो पाँच बटे चालीस, बचा कितना हमारा तीन बटे में आठ हो गया। अब तीन बटे में आठ का मतलब 3 में हम लोग 8 से भाग देंगे तो कितनी बार में जाएगा, आठ तिरीके चौबीस, मतलब जीरो पॉइंट तो पहले लगेगा, फिर जाएगा कितना हमारा आठ तिरीके चौबीस, तीन बार जाएगा, आठ तिरीके कितना हो जाएगा हमारा चौबीस हो जाएगा। अब आगे देखिए कितना हो जाएगा, पॉइंट लग गया, आठ तिरीके चौबीस हो गया, बच गया छः। अब आठ से ऐसा पढ़ा पढ़िए तो आठ सत्ते छप्पन, यहाँ पे हो जाएगा छप्पन, और बच गया चार, फिर आठ पाँच चालीस, लगभग इतना मीटर, और यही इसका क्या हो जाएगा हमारा आंसर हो जाएगा। तो इस तरीके से ये हो गया। अभी तो हो गया एक पॉइंट हटा, मतलब हटा के। दूसरा तरीका ये भी है कि पॉइंट ना हटाते हुए देखिए कैसे करेंगे इसको। तो जैसे मान लीजिए कि दो दशमलव पाँच दिया, दो दशमलव पाँच कर लेंगे, गुणा कर लेंगे, पंद्रह जो ही परसेंटेज अगर हटाए हैं तो नीचे में कितना हो जाएगा हमारा सौ। अब पाँच से इसको कटाते हैं तो पाँच से अगर कटाएंगे तो कितनी बार में कट जाएगा ये, या फिर इसका डायरेक्टली गुणा कर लीजिए पंद्रह का, तो पंद्रह पचे पचहत्तर को पाँच, हासिल कितना हो जाएगा हमारा सात, ठीक ना। अब पंद्रह दूना का तीस और सात कितना हो जाएगा हमारा सैंतीस, एक अंक बाद दशमलव लग जाएगा, एक अंक बाद दशमलव लग गया, बट्टे में सौ है तो बट्टे में सौ कर लीजिएगा बराबर। अब देखिए हमने बताया कितने अंक बाद दशमलव खिसकेगा, अगर सौ से भाग देंगे तो एक दो, तो एक दो अंक बाद दशमलव खिसकेगा, तो मतलब zero point three seven five, और यही इसका क्या हो जाएगा आंसर। ये दोनों तरीका है ये अपना अपना, ठीक है ना, जो आपको अच्छा लगे वो आप कर सकते हैं, ठीक है। अब देखिए ये अगला सवाल दिया हुआ है कि 1250 लीटर का 75 परसेंट, बारह लीटर का 75 परसेंट, इसको देखिए कैसे करते हैं। तो यहाँ पे देखिए 1200 यहाँ पे हो जाएगा 50 और इसका 75 परसेंट तो पचहत्तर, और जो ही परसेंटेज हटाएंगे बटे में कितना हो जाएगा 100। आप चाहें तो इसको कटा सकते हैं, मतलब एक जीरो से इसको कटा देंगे। अब देखिए इसको कटाते हैं तो कितने से कट जाएगा हमारा, पाँच से कटाएंगे तो पाँच से अगर कट करते हैं तो पाँच दूना के दस, और पाँच से इसको कट करते हैं तो कितनी बार में कट जाएगा, इसको कटा देते हैं पाँच से, पाँच दूना के दस, पाँच पचे पच्चीस, पच्चीस बार में कट जाएगा। अब इन दोनों को गुणा करके दो से भाग दे देंगे तो आधा हो जाएगा, मतलब पच्चीस में पाँच का गुणा करेंगे तो पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस को पाँच, हासिल कितना हो जाएगा बारह। पच्चीस में सात को गुणा करेंगे तो पच्चीस सात एक सौ पचहत्तर और बारह जोड़ेंगे तो एक सौ पचहत्तर में दस जोड़ेंगे तो पचासी या दो सत्तासी, मतलब एक सौ सत्तासी हो जाएगा। और बटे में कितना है दो, तो दो कर लेंगे, दो से इसमें भाग देंगे तो दो नवा अट्ठारह, दो से नौ बारह में दो नवा अट्ठारह, दो त्याई छः, दो तीन कितना हो जाएगा हमारा छः, एक बच गया, दो सत्ते चौदह, पॉइंट लगेंगे दो पच्चीस दस, इतना क्या हो जाएगा हमारा लीटर, और यही इसका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। तो इस तरीके से इसको आपको करना है, नौ सौ सैंतीस दशमलव पाँच, यही इसका क्या हो जाएगा हमारा आंसर हो जाएगा लीटर में। अब हम लोग चलते हैं इसके अगले सवाल को देखते हैं कि अगला सवाल है कैसे। दूसरा सवाल दिया हुआ है कि चित्र को देखिए और बताइए छायांकित भाग पूरे का कौन सा भाग है। तो देखिए एक दो तीन चार पाँच, पूरे भाग कितने हमारे पाँच, और छायांकित भाग कितना एक, तो यहाँ पर हो जाएगा कितना हमारा एक, मतलब एक बट्टा पांच भाग होगा, और यही इसका क्या हो जाएगा आंसर। पहले पूरे का बोला है तो पूरा काउंट करके नीचे लेंगे, पूरे में से कितना छायांकित है तो एक छायांकित है तो एक को ऊपर लिख देंगे। जैसे आप नंबर पाते हैं तो जैसे आप लोगों का नंबर मतलब कि होता है, अगर मतलब कि पेपर होता है, मान लीजिए दस नंबर का टेस्ट होता है, दस नंबर तो जो नीचे रहता है, और जितना नंबर पाते हैं, जैसे मान लीजिए आप आ गए नौ नंबर, तो नौ को क्या कर लेते हैं, ऊपर कर लेते हैं। अगर दस में से दस पाए तो दस नीचे रहेगा तो दस ऊपर भी हो जाएगा। अगर मान लीजिए आप आठ पाते हैं तो यहाँ पे कितना हो जाएगा हमारा, आठ हो जाएगा, मतलब दस और बट्टे में ऊपर में आठ, मतलब दस में से आठ क्या पाए हैं। उसी प्रकार से पांच में से एक क्या है, कलर है, समझ में क्या। तो इसी तरीके से अब लिखा है छायांकित भाग पूरे भाग का कितना प्रतिशत है। तो अब देखिए छायांकित भाग, पहले तो इसको बट्टे में बदलेंगे, पूरा छायांकित भाग कितना हमारा है पाँच, उसमें से कितना कलर है तो एक कलर है तो एक लिख देंगे। अब ये कितना प्रतिशत है, तो प्रतिशत में बदलने के लिए क्या करते हैं हम लोग, सौ से गुणा कर देते हैं। अब जब सौ से गुणा कर दिए तो इसको पाँच से कटाएंगे, पाँच दूना के दस, दो हो जाएगा, जीरो लग जाएगा, तो कितना परसेंटेज आ जा रहा है, बीस प्रतिशत, और यही इसका क्या हो जाएगा हमारा आंसर हो जाएगा। इस तरीके से इसको आपको करना था, ठीक है। अब हम लोग चलते हैं इसके अगले सवाल, तीसरे सवाल को देखते हैं। तीसरा सवाल दिया हुआ है कि निम्नलिखित को प्रतिशत में बदलिए, इसमें से इसको सबको प्रतिशत में बदलना है। तो देखिए प्रतिशत में बदलने के लिए हम लोग क्या करते हैं, सौ से गुणा। अब प्रतिशत हटाने के लिए सौ से क्या करते हैं हम लोग, भाग करते हैं। इसी प्रकार से एक बटे में अगर पाँच दिया है, प्रतिशत में बदलना है, तो इसका मतलब सौ से क्या कर देंगे, गुणा कर देंगे। इसको कटाएंगे तो पाँच दूना के दस लगभग बीस, ये हो जाएगा बीस और यही हो जाएगा प्रतिशत, और ये इसका क्या हो जाएगा आंसर, ठीक है। उसी प्रकार से यहाँ पे तीन बटे में आठ दिया हुआ है, तो इसको अगर प्रतिशत में बदलना है तो सौ से गुणा कर देंगे, चार से कटाएंगे तो यहाँ पर जाएगा चार दूना के आठ, चार से इसको कटाएंगे तो पच्चीस बार में कट जाएगा, और पच्चीस तीन कितना हो जाएगा पचहत्तर, और पचहत्तर और बट्टे में कितना हो जाएगा दो, मतलब यहाँ पर जाएगा पचहत्तर बट्टे में दो, पचहत्तर बट्टे में दो, और ये प्रतिशत है, ठीक है ना, प्रतिशत है। और इसको अगर और छोटा करना चाहते हैं तो दो तीन छः, और यहाँ बच गया दो सत्तर चौदह, दो पच्चीस दस, मतलब सैंतीस दशमलव पाँच प्रतिशत, ये भी लिख सकते हैं और ये भी लिख सकते हैं, दोनों बात बराबर है, ठीक है ना। तो इस तरीके से आप इसको कर सकते हैं। अब अगला सवाल देख लीजिए, इसमें से तीसरा सवाल दिया हुआ है, तीन बट्टे में, तीन बट्टे में पच्चीस, इसको प्रतिशत में बदलने के लिए सौ से क्या करेंगे, गुणा कर लेंगे। देखिए पच्चीस चौके कितना हो जाएगा सौ, और चार तीन कितना हो जाएगा बारह, और ये कितना हो जाएगा हमारा बारह प्रतिशत, और ये इसका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। अब देखिए इसमें दिया हुआ है एक सही एक बट्टे में तीन, एक सही एक बट्टे में तीन दिया हुआ है, कितना प्रतिशत होगा, तो तीन एक कम तीन, तीन एक चार, तीन एक कम तीन, तीन में एक का गुणा करेंगे तीन एक कम तीन, अब एक, तीन में एक जोड़ेंगे कितना हो जाएगा चार, चार बट्टे में कितना हो जाएगा हमारा तीन, इसको प्रतिशत में बदलना है तो कितना कर लेंगे सौ कर लेंगे, सौ कर लिए। अब देखिए क्या करते हैं कि इसमें गुणा कर देंगे तो कितना हो जाएगा हमारा चार सौ, इसका गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा हमारा चार सौ, और चार सौ में भाग देंगे तीन का, चार सौ में भाग देंगे हम लोग तीन का, तो देखिए कितना आ जा रहा हमारा, अगर भाग देते हैं तो, तो तीन से करेंगे तो कितनी बार में जाएगा, ये एक बार में जाएगा, तीन एक कम तीन, एक बच गया, एक इसमें बच गया तो तीन आ, से कितनी बार में जाएगा, तीन तिरी के नौ, क्योंकि एक बच गया तो कितना हो जाएगा हमारा तीन तिरीके नौ हो जाएगा। और फिर से अगर एक बार भाग जाता है तो कितना हो जाएगा हमारा तीन तरीके नौ, फिर तीन तरीके नौ हो जाएगा, ठीक है। लाइट कट गया लेकिन फिर भी दिख रहा है, आप लोग थोड़ा सा देख लीजिएगा। तीन तरीके कितना हो जाएगा हमारा नौ, फिर ये तीन तीन आते रहेगा, ठीक है ना। ये हो जाएगा इसका परसेंटेज, मतलब तीन दस एक सौ तैंतीस दशमलव तीन तीन प्रतिशत, ठीक है। तो इस तरीके से इसको ही आप आंसर में लिख सकते हैं। आप लोग इसका चौथा आंसर मिलाएंगे तो आप लोग गलत आएगा, ठीक है ना, क्योंकि मैंने सवाल ही उल्टा उतारा है, ठीक है ना। ये जानबूझ के उतारा हूँ ताकि बहुत सारे लोगों को कमेंट आए, देखूं मैं कि क्या कमेंट सही और गलत का फर्क पता कर पा रहे हैं कि नहीं, ठीक है ना। बहुत सारे लड़के शांति से बस सुन लेते हैं, ठीक है ना। जब गलत बताता हूँ तो उसको समझिए और कमेंट करिए कि सर यहाँ गलती हो गया है, ठीक है ना। अब देखिए, जैसे कि सवाल आपका अगर किताब में दिया हुआ है चौथे सवाल का, तो चौथा सवाल अगर मान लीजिए इस तरीके से दे देता है कि एक सही तीन बट्टे में पाँच, अब इसका बदलना होगा, ये प्रतिशत में बदलना है इसको, तो यहाँ पे चौथा सवाल को, तो एक सही तीन बटे में पाँच दिया है तो पाँच एक पाँच और तीन जोड़ेंगे कितना हो जाएगा हमारा आठ हो जाएगा। आठ बटे में कितना हो जाएगा पाँच। परसेंटेज में बदलना है तो क्या करेंगे हम लोग, सौ से इसमें गुणा कर लेंगे। अब इसको दो से कटा, पाँच से कटाएंगे तो पाँच दूना कितना हो जाएगा दस, बीस हो जाएगा। अब बीस में आठ का गुणा करेंगे तो आठ दूना कितना हो जाएगा हमारा सोलह, एक सौ साठ प्रतिशत, और यही इसका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। तो इस तरीके से इसको आपको करना था, ठीक है, परसेंटेज को इस तरीके से आपको करना था ये चौथे सवाल को। ये एक्स्ट्रा सवाल है, इसको भी सीख लीजिएगा, इसको भी ऐसे आप कर सकते हैं, ठीक है ना। कोई भी सवाल रहे आप करने, ये सवाल गलत नहीं है, सवाल का आंसर सही है, क्योंकि ये सवाल है तो इसका आंसर ये होगा, ये सवाल है तो इसका आंसर ये होगा, ठीक ना। तो इस तरीके से इसको आपको करना है, ठीक है। अब चलते हैं हम लोग इसके अगले सवाल, चौथे सवाल को, और चौथे सवाल को देखते हैं कि कैसे होगा। चौथा सवाल हमारा दिया हुआ है कि निम्नलिखित को दशमलव भिन्न में बदलिए। ये वाले नंबर को हम लोग को दशमलव भिन्न में बदलना है। तो यहाँ पे दिया हुआ बारह दशमलव पाँच परसेंट, तो बारह दशमलव पाँच परसेंट को कैसे करेंगे वो देखिए। परसेंटेज हटाने के लिए क्या करते हैं हम लोग, सौ से भाग देते हैं, तो जस्ट उसी तरीके से इसको करेंगे। यहाँ पे बारह दशमलव पाँच दिया हुआ है, परसेंटेज हटाएंगे, बटे में कितना हो जाएगा हमारा सौ हो जाएगा। भाग देने का मतलब होता है दशमलव आपका बाएं तरफ खिसकना, मतलब एक दो अंक खिसकेगा क्योंकि दो जीरो है, मतलब सौ से भाग दे रहे हैं तो, तो इसका मतलब कितना हो जाएगा जीरो दशमलव एक दो और पाँच, और यही इसका क्या हो जाएगा हमारा आंसर हो जाएगा। इसी तरीके से अगर पैंतालीस प्रतिशत दिया हुआ है और इसको प्रतिशत हटाते हैं, प्रतिशत हटाते हैं तो बटे में कितना हो जाएगा सौ, और जब सौ से इसको हम लोग भाग देंगे तो जब सौ से भाग देंगे तो कितना हो जाएगा हमारा जीरो दशमलव एक दो अंक खिसकेगा, मतलब चार पाँच हो जाएगा, ठीक है ना। और यही इसका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। ठीक उसी प्रकार से इसको करना है। तो यहाँ पे भी क्या करेंगे हम लोग कि यहाँ पे जाएगा बासठ दशमलव पाँच दिया हुआ है, परसेंटेज यहाँ से हटा के यहाँ पे नहीं लिख रहे हैं, इसका मतलब नीचे में क्या लिखना पड़ेगा सौ लिखना पड़ेगा। और सौ लिखने का मतलब ये हो जाता है कि दशमलव कितने अंक खिसकेगा, एक दो अंक खिसकेगा, तो दो अंक खिसकाएंगे तो कितना हो जाएगा हमारा जीरो दशमलव सॉरी जीरो दशमलव छः दो और पाँच, और यही इसके क्या हो जाएंगे आंसर हो जाएंगे, ठीक है। इसी प्रकार से पचासी परसेंट का दिया हुआ है, कितना परसेंट होगा, परसेंटेज का कितना मतलब कि दशमलव भिन्न होगा। तो यहाँ पे बदलने के लिए हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे पचासी और जो ही परसेंटेज आया बटे में कितना हो जाएगा सौ, और भाग देते हैं तो कितना हो जाएगा जीरो दशमलव आठ और पाँच, और यही इसका क्या हो जाएगा हमारा आंसर हो जाएगा। तो इस तरीके से इन सवालों को करना है, ठीक है ना। अब हम लोग चलते हैं इसके अगले सवाल को देखते हैं, पांचवें सवाल को। आप लोग को समझ में आता हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें और कमेंट करते रहें, ठीक है ना। लगातार कमेंट करते रहें, लाइक भी करें और शेयर भी करते रहें, ठीक है। अब हम लोग चलते हैं इसके अगले सवाल, पांचवें सवाल को देखते हैं कि पांचवा सवाल होगा कैसे। पांचवा सवाल हमारा दिया हुआ है कि रिक्त स्थानों की पूर्ति अपनी उत्तर पुस्तिका में कीजिए, ठीक है ना। ये उत्तर पुस्तिका में करना है, ठीक है। कोशिश करेंगे कि यहीं पे हो जाए, जो नहीं हो पाएगा उसको नीचे करेंगे, ठीक है ना। जैसे यहाँ पे दो बट्टे में पाँच दिया हुआ है तो यहाँ पे लिखेंगे दो बट्टे में पाँच को भिन्न के रूप में बदलना है, तो यहाँ पाँच से भाग देंगे, तो पाँच से जब भाग देंगे तो कितनी बार में जाएगा हमारा, पहले तो भाग जाएगा नहीं तो जीरो पॉइंट लगेंगे, जीरो और पॉइंट लगा देंगे, ठीक है ना। उसके बाद कितनी बार जा रहा है ये, तो दो, पाँच पाँच चौक के बीस, लगभग चार बार चला जाएगा। तो यहाँ पे हो जाएगा कितना हमारा दशमलव हो जाएगा जीरो पॉइंट, यहाँ पे हो जाएगा हमारा फोर जीरो, ये पॉइंट हो गया। प्रतिशत में बदलना है तो प्रतिशत में बदलने के लिए क्या करते हैं, दो बट्टे में पाँच को अगर प्रतिशत में बदलना है तो गुणे क्या करते हैं हम लोग, सौ कर देते हैं, गुणे क्या कर देंगे सौ। अब ये पाँच से कटाएंगे तो कितना हो जाएगा, पाँच दूना के दस, बीस हो जाएगा, बीस में दो का गुणा करेंगे कितना हो जाएगा हमारा चालीस, और ये प्रतिशत हो जाएगा चालीस प्रतिशत। लेकिन अब आपको बदलना है प्रतिशतता में, तो प्रतिशतता में बदलने का मतलब प्रतिशतता कितना हो जाएगा हमारा चालीस ही होगा। जो प्रतिशत होता है वही क्या हो जाता है हमारा प्रतिशतता होता है, ठीक है। जो प्रतिशत होता है वही क्या हो जाता है प्रतिशतता होता है, ठीक है। तो इस तरीके से करेंगे। अब देखिए यहाँ पे दिया हमारा जीरो दशमलव, यहाँ पे जाएगा जीरो चार, तो इसका मतलब ये हो जाएगा हमारा एक बट्टे में कितना हो जाएगा हमारा पच्चीस, एक बट्टे में कितना हो जाएगा हमारा पच्चीस। अब ये आया कैसे वो समझिएगा, इसको मैं बता दे रहा हूँ। यहाँ पे दिया हमारा जीरो पॉइंट जीरो और फोर दिया हुआ है, और ऊपर में इसको बदलना हमारा भिन्न रूप में, तो ऊपर में कितना करेंगे हम लोग, सौ से इसमें गुणा करेंगे तो नीचे में भी सौ से करना पड़ेगा। तो जब सौ से करेंगे कितना हो जाएगा हमारा चार, और बट्टे में कितना हो जाएगा हमारा सौ हो जाएगा। चार से इसको कटाएंगे चार एकम चार, और चार से इसको कटाएंगे तो पच्चीस चौके सौ, ठीक है ना। तो यहाँ पे हो जाएगा कितना हमारा एक बटे में कितना हो जाएगा हमारा पच्चीस, एक बटे में कितना हो जाएगा हमारा पच्चीस, जो कि एक बटे में पच्चीस लिख दिए हैं, ठीक है। अब इसको हम लोग को परसेंटेज में बदलना है, तो एक बटे में पच्चीस को पहले एक बटे में पच्चीस को अगर प्रतिशत में बदलना है, इसका मतलब सौ से क्या कर देंगे हम लोग गुणा, तो पच्चीस से इसको कटाएंगे तो पच्चीस चौक कितना हो जाएगा सौ, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा हमारा चार प्रतिशत, और उसका प्रतिशतता क्या हो जाएगा हमारा चार हो जाएगा। समझ में आ गया। अब देखिए यहाँ पे दिया हुआ प्रतिशत, प्रतिशत को हम लोग को पहले भिन्न में बदलना है, तो यहाँ पे देखिए चालीस दशमलव यहाँ पे पांच दिया हुआ है, प्रतिशत हटाएंगे तो बटे में कितना हो जाएगा हमारा सौ, प्रतिशत हटाएंगे तो बटे में कितना हो जाएगा सौ। तो इसको भिन्न में बदलना है तो एक देखिए एक जीरो यहाँ पे लगाते हैं दशमलव हट जाएगा, हमने बताया ना जीरो जितनी कमी होती है एक, एक अंक बाद दस जीरो लगाना ना, तो ये जीरो हट जाएगा, अरे सॉरी यहाँ पे दशमलव हट जाएगा जीरो लगाने पर। अब इसको पाँच से करते हैं, तो पाँच से जब इसको करेंगे तो पाँच बटे चालीस और पाँच एकम पाँच, अब इसको पाँच से कटाएंगे तो पाँच दूना के दस दो सौ हो जाएगा, मतलब इक्यासी बटे में दो सौ, इसका भिन्न कितना हो जाएगा इक्यासी बटे में दो सौ, इक्यासी बटे में दो सौ, ये तो आ गया भिन्न के रूप में।
अब इसको दशमलव के रूप में बदलना है, इसका मतलब इसको भाग देंगे। जब भाग देंगे आप तो यहाँ पे कितना हो जाएगा हमारा, दो से करेंगे तो यहाँ पे हो जाएगा हमारा दो चौके आठ और यहाँ पे हो जाएगा दो पच्चे दस, मतलब जीरो लगा के यहाँ पे हो जाएगा दो पच्चे दस। लेकिन यहाँ पे बट्टे में सौ रहेगा कि दो से इसको कटाएं तो सौ हो जाएगा और दो से इसको कटाएंगे तो ये आ जाएगा, ठीक है ना, मतलब कि यहाँ पे चालीस दशमलव पाँच आ जाएगा। अब इसको देखिए एक दो अंक है तो दो अंक दशमलव खिसक जाएगा, मतलब यहाँ पे जाएगा जीरो दशमलव चार पाँच जीरो और पाँच, तो यहाँ पे हो जाएगा कितना हमारा जीरो दशमलव मतलब चार जीरो पाँच। अब देखिए ये तो इतना आ गया दशमलव, ये आ गया इतना, और जितना प्रतिशत होता है उतना ही क्या होता है प्रतिशतता, मतलब चालीस दशमलव पाँच ये प्रतिशतता होगा, ठीक है। अब देखिए प्रतिशतता जितना होता है उतना ही क्या हो जाएगा प्रतिशत, मतलब आठ क्या हो जाएगा हमारा प्रतिशत हो जाएगा। अब आठ को क्या करना है, पहले भिन्न में बदलना है, तो आठ को भिन्न में बदलने के लिए क्या करते हैं हम लोग, आठ और बट्टे में प्रतिशत हटाएंगे, बट्टे में कितना हो जाएगा हमारा सौ, प्रतिशत हटाएंगे तो बट्टे में कितना हो जाएगा हमारा सौ, तो सौ हो जाएगा। और इसको देखिए सौ जब हो जाएगा तो इसको चार से कटाएंगे, तो चार दूना के आठ, चार से इसको कटाएंगे कितने बार में कट जाएगा पच्चीस बार में, मतलब यहाँ पे कितना हो जाएगा दो बट्टे में कितना हो जाएगा हमारा पच्चीस। बात समझ में आ गया, तो यहाँ पे हो जाएगा दो बट्टे में कितना हो जाएगा पच्चीस। अब दो बट्टे पच्चीस को दशमलव बदलना है, दशमलव बदलने का मतलब भाग देना, पच्चीस में हम लोग अगर दो से भाग देते हैं, बात समझ में आ, आ रहा आप लोग को, तो डायरेक्ट कर सकते हैं जीरो दशमलव और पच्चीस वाटे कितना हो जाएगा हमारा दो सौ, मतलब जीरो और आठ हो जाएगा, पच्चीस वाटे दो सौ। अब देखिए कैसे हो रहा है, यहाँ पे दशमलव लगा जीरो लगा के दशमलव लगाएंगे तो जीरो बढ़ेगा, लेकिन जान नहीं पाएगा एक बार भाग, क्योंकि ये पच्चीस है ये बीस है, तो फिर जीरो लगाएंगे फिर जीरो जाएगा। अब कितनी बार जाएगा ये आठ बार जाएगा, तो पच्चीस वाटे कितना हो जाएगा हमारा दो सौ, और जो कि यहाँ की ये कट जाएगा तो इतना ये आ जाएगा, ठीक है ना। दशमलव में बदल दिए हम लोग, प्रतिशत भी निकाल दिए, प्रतिशतता भी निकाल लिए सबका, ठीक है। तो इस तरीके से इसको आपको करना था, बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है, ठीक ना, एकदम आराम से इत्मीनान से देख देख के करिएगा, समझ के करिएगा, दो बार करेंगे तीन बार करेंगे समझ में आ जाएगा। नहीं समझ में आएगा कमेंट करिएगा, मैं पूरी कोशिश करूंगा कि समझा सकूं, ठीक है। अब हम लोग चलते हैं इसके अगले सवाल, छठे सवाल को देखते हैं, छठा सवाल है कैसे।
यदि आप लोगों को हमारी यह वीडियो अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें।
छठा सवाल हमारा दिया हुआ कि कितना प्रतिशत होगा, ठीक ना, ये पचास का दस रुपया कितना प्रतिशत होगा। पहली बात कि आप मान लीजिए पचास रुपया, पचास रुपये का दस कितना प्रतिशत होगा, तो पचास है पूरा और पूरे में से दस बट्टे में कितना हो जाएगा, प्रतिशत में बदलने के लिए सौ का गुणा, प्रतिशत में बदलने के लिए सौ का गुणा, प्रतिशत हटाने के लिए सौ का भाग, यही बता रहा हूं मैं आप लोगों को बार बार। तो यहाँ पे देखिए पचास से कटाएंगे, पचास से कम पचास, पचास दूना के सौ और दो में दस को गुणा करेंगे कितना हो जाएगा हमारा बीस, तो क्या हो जाएगा हमारा बीस प्रतिशत, यही इसका क्या हो जाएगा आंसर। सिंपल तरीका है, यही करेंगे तो आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। जस्ट इसी प्रकार से नब्बे मीटर का बाईस दशमलव पाँच मीटर, तो नब्बे मीटर तो टोटल है इसका बाईस दशमलव पाँच मीटर, बाईस दशमलव पाँच मीटर। प्रतिशत में बदलने, प्रतिशत में बदलने के लिए सौ से क्या कर देंगे गुणा, जीरो से ये जीरो कट जाएगा, लेकिन ये दस में इसमें गुणा होगा तो कितना हो जाएगा हमारा बाई, मतलब दो सौ पच्चीस, दो सौ पच्चीस बटे में, क्योंकि दशमलव एक खिसक जाएगा दस से गुणा होगा तो, और बटे में कितना हो जाएगा नौ। अगर नहीं समझ में आएगा तो क्या करिएगा, यहाँ पे बाईस दशमलव पाँच और गुणे कितना कर लीजिएगा दस, गुणा कर लीजिएगा, दस बचे पचास को पाँच हाथ में लगे कितना हो जाएगा हमारा पाँच, दस दूना के बीस, पाँच पच्चीस को पाँच हाथ में लगे कितना हो जाएगा हमारा सॉरी यहाँ पर हो जाएगा दस पचास पचास को पाँच हाथ में लगा पाँच और दस दूना के बीस और पाँच पच्चीस को पाँच, और हासिल कितना हो जाएगा हमारा, हासिल हो जाएगा हमारा फिर से हम दो, और यहाँ पर हो जाएगा दस दूना के बीस दो बाईस, यहाँ पर हो जाएगा हमारा बाईस, और यहाँ पे देखिए दस में पाँच को गुणा कर दस पचास पचास को जीरो होगा, सॉरी दस बजे पचास को जीरो होगा, पाँच नहीं होगा। तो इस तरीके से, और एक अंक बाद दशमलव लगाना है, मतलब एक अंक बाद दशमलव लगा दिए तो कितना आ जाएगा हमारा दो दो पाँच, यहाँ पे दो दो पाँच आया, ठीक है। अब नौ से इसको कटाएंगे तो नौ से कटाएंगे तो कितनी बार में कट जाएगा ये, तो यहाँ पे देखिए नौ दूनी के अट्ठारह बच गया चार, और नौ पचे पैंतालीस तो पच्चीस आ गया, मतलब ये क्या हो जाएगा प्रतिशत हो जाएगा, क्योंकि हम लोग प्रतिशत में बदलने के लिए सौ से गुणा किए हैं, तो यही प्रतिशत में कितना आ गया हमारा पच्चीस प्रतिशत। अब चलते हैं हम लोग अगला सवाल, यहाँ पे दिया हमारा साढ़े चार सौ, चार सौ पचास का, यहाँ पे एक सौ पैंतीस है, एक सौ पैंतीस किलो, कितना प्रतिशत होगा, प्रतिशत में बदलने के लिए क्या करेंगे हम लोग सौ से गुणा कर लेंगे। अब देखिए ये जीरो से ये जीरो तो कट जाएगा, पाँच से कटाइए तो पाँच नवा पैंतालीस, और पाँच से कटाएंगे तो पाँच दूना के दस, नौ से कटा देंगे तो पंद्रह बार में कट जाएगा, और पंद्रह दूना कितना हो जाएगा हमारा तीस हो जाएगा, मतलब ये हो जाएगा हमारा तीस प्रतिशत, ठीक है ना। इस तरीके से इसको आपको करना है, ठीक है। उसी प्रकार से एक हजार लीटर दिया हुआ है, एक हजार लीटर का बयालीस लीटर, बयालीस और गुणे कितना हो जाएगा हमारा सौ, एक जीरो दो जीरो, एक जीरो दो जीरो। अब दस से भाग देंगे कितनी बार में कट जाएगा, एक अंक बाद कट जाएगा, मतलब चार दशमलव दो, और यही कितना हो जाएगा हमारा प्रतिशत हो जाएगा। और इस तरीके से इसको आपको लिखना है, तो इसमें चार दशमलव दो प्रतिशत हो जाएगा। अगले वाले का यहाँ पे दूसरे सवाल का हो जाएगा कितना हमारा पच्चीस प्रतिशत, पहले का हो जाएगा बीस प्रतिशत, और तीसरे का हो जाएगा हमारा तीस प्रतिशत। तो इस तरीके से इसको आपको सवाल को करना था, सबका आंसर आप लोग मिलाते जाइएगा, ठीक है। अब हम लोग चलते हैं इसके अगले सवाल, सातवें सवाल को देखते हैं। सातवां सवाल हमारा दिया हुआ है कि एक टेम्पू 25 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से जा रही है, उसकी चाल पाँच प्रतिशत बढ़ा दी गई, ठीक ना। पहले वो 25 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से जा रही थी, अब 5 किलोमीटर उसकी चाल को बढ़ा दी गई, अब उसकी चाल क्या होगी, ठीक है ना। तो पहली बात लिखेंगे टेम्पू की चाल, ठीक है ना, टेम्पू की चाल बराबर, ठीक है ना, टेम्पो, टेम्पो की यहाँ पर हो जाएगा चाल बराबर 25 किमी प्रति घंटा, 25 किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक है ना, ये हो जाएगा 25 किलोमीटर प्रति घंटा। अब क्या हो जा रहा है कि 25 किलोमीटर प्रति घंटा उस टेम्पू की चाल है, पहले तो 25 किलोमीटर प्रति घंटा चाल है, अब प्लस इसमें क्या हो जा रहा है कि 25 किलोमीटर तो है ही, ठीक है ना, इसमें क्या कर रहा है कि 5% की इंक्रीज हो रही है, चाल हमारी 5% इंक्रीज हो जा रही है, मतलब ये प्रतिशत है, प्रतिशत को हटाना पड़ेगा। तो जब प्रतिशत को हटाएंगे तो क्या हो जाएगा हमारा पच्चीस परसेंट, पच्चीस किलोमीटर तो रहेगा ही, और इस 25 किलोमीटर पर 5% बढ़ गया, मतलब 5 और प्रतिशत हटाए तो बच्चे में कितना हो जाएगा हमारा 100। 25 से इसको कटाएंगे तो 25 चौकी कितना हो जाएगा हमारा 100 हो जाएगा। 4 से इसको भाग देंगे, चार, चार से हम लोग पाँच में भाग देंगे तो कितना हो जाएगा हमारा, यहाँ पर हो जाएगा पच्चीस किलोमीटर पहले तो है ही, अब भाग देते हैं तो यहाँ पर हो जाएगा चार एक कम चार, एक हो गया, दो मतलब बच गया है तो चार दूना के आठ और चार पच्चीस बीस, मतलब ये पच्चीस में एक जोड़ेंगे कितना हो जाएगा हमारा छब्बीस दशमलव यहाँ पर जाएगा दो पाँच किलोमीटर पर हावर्स, ये इसकी चाल हो जाएगी छब्बीस दशमलव दो पाँच किलोमीटर पर हावर। समझ में आ रहा है कैसे, इसको बदल देंगे, इसको बदलने के बाद इसको ऐड कर लेंगे, बात समझ में आ रहा है, और यही इसका क्या हो जाएगा आंसर। समझ में आया कि नहीं आया? नहीं आया तो भी बताइए, फिर से बताऊंगा, ठीक है ना। अगर आ गया तो कोई बात नहीं, ठीक है। मुझे लग रहा है कि एक बताना चाहिए तो मैं बता दे रहा हूँ, फिर से एक बार देख लीजिएगा, ध्यान से देखिएगा, समझिएगा इस बात को। पहली बात की चाल उसकी क्या है, 25 किलोमीटर है, तो 25 किलोमीटर उसकी चाल हम लोग लिख दिए। यहाँ पे कितना हो जाएगा हमारा 25 किलोमीटर उसकी चाल है, 25 किलोमीटर, ठीक है ना। अब इस पे क्या हो रहा है कि 5% बढ़ा दिया तो 5% इसकी चाल बढ़ गई, 5% इसकी चाल बढ़ गई, तो 25 था और 25 गुणे 5% बढ़ा है, इसका मतलब 5 और परसेंटेज हटाएंगे बटे में कितना हो जाएगा हमारा 100, जो कि पुराना नियम है, हमने बता रखा है। तो यहाँ देखिए 25 से इसको कटाएंगे, 25 चौके 100, अब 4 से 5 में भाग देंगे तो यहाँ पे देखिए 4 से अगर हम लोग 5 में भाग देंगे कितनी बार जाएगा, एक बार जाएगा, यहाँ पर 4 हो जाएगा, एक बच जाएगा, दशमलव लगाएंगे 0 हो जाएगा, चार दूना कितना हो जाएगा हमारा 8 हो जाएगा और यहाँ बच गया 2, दशमलव है 0 लगा देंगे और 4 से ही कितनी बार में कट जाएगा, 5 बार में कट जाएगा, तो कितना हो जाएगा हमारा 1.25। तो इसको भाग दिए तो कितना हो जाएगा 1.2 और 5, 1.25 ये आ गया हमारा किलोमीटर, किलोमीटर प्रति घंटा। ये क्या हुआ, इंक्रीज हुआ, बढ़ा है। अब पहले क्या था, 25 था, अब बढ़ा कितना हमारा 1.25 किलोमीटर, दोनों को जोड़ेंगे कितना हो जाएगा हमारा 26.25 किलोमीटर। तो इस तरीके से इसको आपको लिखना था, किलोमीटर प्रति घंटा, इस तरीके से आपको लिखना था और इसका आंसर हो जाएगा हमारा ग। अब हम लोग चलते हैं इसके अगले सवाल, आठवें सवाल पर। आठवां सवाल हमारा दिया हुआ है कि अप्रैल माह में 10 तारीख को, ठीक ना, किसी स्थान पर टेम्परेचर 40 डिग्री सेल्सियस था, ठीक है ना। अ, अगले दिन बरसात होने के कारण तापमान में 30 डिग्री का 30% का गिरावट होता है, 30 डिग्री की ना 30% का गिरावट होता है। अब तापमान कितना है, पहले कितना था, पहले तो ये दिमाग में लगाइए, पहले था हमारा 40, उसमें 30% का क्या हो गया हमारा गिरावट हो गया। तो 30% का गिरावट होने का मतलब आप समझिएगा बात को कि यहाँ पे पहले हम लोग का तापमान यहाँ पे लिखेंगे, पहले तापमान कितना था वो लिखेंगे, तापमान बराबर पहले तापमान, ठीक है ना, पहले तापमान कितना था, तापमान, पहले तापमान कितना था हमारा 40 डिग्री सेल्सियस, 40 डिग्री सेल्सियस। तापमान में गिरावट प्रतिशत में, ठीक ना, तापमान में गिरावट, तापमान में कमी या गिरावट, या कमी लिखा हुआ तो कमी लिखिए क्योंकि यहाँ पे लिखा हुआ कमी, ठीक ना, तापमान में ए, कारण यहाँ पे गिर जाता है या तापमान में कमी आ जाती है। कमी कितनी हो जाती है हमारे 30% की, 30% की। तो बात समझिएगा, पहले हमारा 40% था डिग्री सेल्सियस तापमान था, और इसमें क्या करता है कि तीस प्रतिशत का गिरावट हो जा रहा है, तो तीस परसेंट का क्या हो जाएगा हमारा गिरावट, प्रतिशत लगाएंगे, प्रतिशत जो ही हटेगा क्या हो जाएगा नीचे में सौ के यहाँ पे गुणा भाग हो जाएगा, मतलब यहाँ पे हो जाएगा इतना एक जीरो दो जीरो एक जीरो दो जीरो और चार तीन कितना हो जाएगा हमारा बारह, और ये हो जाएगा बारह प्रतिशत। मतलब पहले तापमान कितना था हमारा चालीस, अब चालीस में से बारह परसेंट का गिरावट हो गया, मतलब ये चालीस परसेंट था, इसमें से बारह परसेंट का तापमान नीचे गिर गया तो बच गया हमारा अट्ठाईस डिग्री सेल्सियस अब तापमान रह गया। तो लिख सकते हैं हम लोग कि गिरने के बाद तापमान बराबर, जिसमें अट्ठाईस आ रहा वो मार दीजिए विकल्प, पहले तो लिख दीजिए गिरने के तापमान गिरने के बाद मतलब कि ताप, ताप बराबर तापमान गिरने के बाद, ठीक ना, तापमान गिरने के बाद के बाद ताप, ताप बराबर, ताप बराबर अट्ठाईस डिग्री सेल्सियस, अट्ठाईस डिग्री सेल्सियस। और तापमान गिरा बराबर, यहाँ पे लिख सकते हैं तापमान गिरा कितना वो दिख दीजिएगा, गिरा बराबर बारह डिग्री सेल्सियस, और ये इसका आंसर हो जाएगा। जो अट्ठाईस परसेंट इसका आंसर होगा, ठीक ना, यहाँ पे जो लिखा हुआ है, क्योंकि घटा के लिखेंगे जो आएगा वही क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ये चालीस डिग्री सेल्सियस या बारह डिग्री सेल्सियस, दोनों डिग्री सेल्सियस में है, और ये भी डिग्री सेल्सियस में है, ठीक है। अब हम लोग चलते हैं इसके अगले सवाल, नौवें सवाल को देख लेते हैं और उसके बाद इसको वीडियो को स्टॉप कर देते हैं। नौवां सवाल हमारा दिया हुआ है कि एक वस्तु का मूल्य आठ सौ रुपया था। क्या था हमारा, एक वस्तु का मूल्य आठ सौ रुपया था, उसमें आठ प्रतिशत की कमी हो गई तो नया मूल्य क्या होगा। पहले लिखेंगे वस्तु का मूल्य, ठीक है ना, वस्तु का क्या हो जाएगा मूल्य, मूल्य बराबर आठ सौ रुपया, वस्तु का मूल्य बराबर आठ सौ रुपये, ठीक है ना। और आई कमी बराबर, वस्तु पर आई कमी, वस्तु पर आई कमी, आई कमी बराबर, कमी बराबर यहाँ पे जाएगा आठ प्रतिशत। कितनी प्रतिशत की कमी आ जा रही है, आठ प्रतिशत की। इसका मतलब ये हो जाएगा कि आठ रुपये था, आठ सौ रुपया है, ठीक ना, और इस पे हम लोग कितनी कमी आ जा रही है, आठ प्रतिशत की। ये प्रतिशत हटाएंगे बटे में कितना हो जाएगा सौ, मतलब आठ और गुणे आठ बटे में कितना हो जाएगा हमारा सौ, एक जीरो दो जीरो एक जीरो दो जीरो, और आठ में आठ को गुणा करेंगे कितना हो जाएगा हमारा चौंसठ रुपए। ये चौंसठ रुपए की क्या हो जाएगी कमी, मतलब पहले मूल्य कितना था आठ सौ रुपया था, कमी कितनी हुई चौंसठ रुपए की थी, अब कितना हो जाएगा तो सात सौ छत्तीस रुपए, ठीक ना। तो इस तरीके से आप इसको घटा करके लिख लीजिएगा, इसमें से इसको घटाएंगे सात सौ छत्तीस आ जाएगा, ठीक है, और यही इसका क्या हो जाएगा आंसर। बात समझ में आ रहा है। पहले देखिए, पहले वस्तु का मूल्य कितना था आठ सौ था, कमी कितने का ये आठ परसेंट का, तो आठ सौ का आठ सौ मतलब आठ सौ का आठ परसेंट कितना हो जाएगा चौंसठ रुपया, मतलब आठ सौ में से चौंसठ रुपये की कमी आ गई, तो नया मूल्य कितना हो जाएगा हमारा सात सौ छत्तीस। तो लिख सकते हैं कि अतः नया मूल्य बराबर मूल्य बराबर सात सौ छत्तीस रुपये, सात सौ छत्तीस रुपये, ठीक है। इस तरीके से इसको करना है, ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है, आप आराम से इसको कर सकते हैं सहजता से, ठीक ना। आप चाहें तो एक साथ भी कर सकते हैं इसको, ज़्यादा मतलब कि करने की जरूरत नहीं है, मतलब चाहे तो आप आराम से भी इसको एक साथ कर सकते हैं, ठीक है। अगले वीडियो में हम लोग इस पे बात करेंगे कि एक साथ कैसे करते हैं। तो आज के लिए इतना ही, अगले वीडियो में हम लोग अगला सवाल देखेंगे। धन्यवाद।